हेलो दोस्तों, तो आज हमारा सेकंड लेक्चर के अंदर हम स्टार्ट करने जा रहे हैं पोरीफेरा। फर्स्ट लेक्चर में हमने जितना बेसिक था वो सब कंप्लीट कर लिया। आज सेकंड लेक्चर है तो हम चार टॉपिक पढ़ेंगे इसमें, पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा, प्लेटीहेलमिन्थी। ठीक, अब सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं पोरीफेरा के अंदर। पोरीफेरा में जनरल बातें मैं सब बता चुका हूँ आपको, तो मैं अपन जो मेन मेन पॉइंट है ना वो डिस्कस कर लेंगे इसके अंदर। जो मेन मेन पॉइंट के अंदर हम देखते हैं, पहला मेन पॉइंट है कि इसको हम बोलते हैं क्या नाम से, स्पंज के नाम से। ये ध्यान रखना, इसके अंदर स्पंज आते हैं, ठीक है। जो दूसरा जो हमारा पॉइंट होगा, दूसरा पॉइंट के अंदर हमें याद रखना है कि इसके अंदर वाटर ट्रांसपोर्ट और ये केनाल सिस्टम किसमें प्रेजेंट होता है, पोरीफेरा के अंदर। इसके बाद जो हमारा थर्ड पॉइंट आता है इंपॉर्टेंट, जो ओस्टिया के थ्रू वाटर इंटर करता है और किसमें जाता है, स्पंजोसील। ये हमारा ये ध्यान रखना, स्पंजोसील एक तरह से वाटर वेस्कुलर केविटी है, मतलब कि इसकी, इसके अंदर जैसे यहाँ से ओस्टिया, इसके बाद में इस केविटी में वाटर गया और वाटर किसके थ्रू बाहर आ जाता है, ओस्कुलम के थ्रू। क्लियर हो गया। अब भाई ये केविटी है, अब इस केविटी की एक तरह से लाइन किसके थ्रू होगी, आया समझ। अब इस केविटी की जो मैं लाइंड किसके थ्रू होगी, मतलब ये एक तरह से इसकी कवरिंग वगैरह, इस केविटी की लाइन हम देखते हैं किसके थ्रू, कोइनोसाइट्स, कोइनोसाइट्स या कोलर सेल्स के थ्रू। क्लियर, ये स्पेलिंग देख लेना, ठीक है, मिस्टेक हो गया। कोइनोसाइट्स और कोलर सेल्स के थ्रू, मतलब कि हमारी जो इसकी कवरिंग होती है एक तरह से बनी होती है इसकी केविटी। क्लियर हो गया। जिसके बाद अब इसका जो फंक्शन क्या होता है, एक तरह से ये जो प्रोसेस चली ओस्टिया से स्पंजोसील और ओस्कुलम, इस प्रोसेस का एक फंक्शन होता है फूड गैदरिंग। इसके थ्रू क्या होता है, फूड गैदरिंग और रेस्पिरेटरी एक्सचेंज। एकदम NCERT चल रहे हैं अपन, ठीक है। रेस्पिरेटरी एक्सचेंज और रिमूवल ऑफ वाटर का काम करता है। क्लियर। इसके बाद जो नेक्स्ट हमारा जो दे रखा है NCERT के अंदर, उसके स्केलेटल के बारे में बात कर रखा है, पोरीफेरा के स्केलेटल के बारे में, जो किस किस का, स्पिक्यूल्स का बना होता है। तो दूसरा पॉइंट किसका, स्पंजीन। ये एक तरह से क्या है हमारे, स्पंजीन तो एक तरह से फाइबर है, और जबकि स्पिक्यूल्स क्या है, एक तरह से हमारा कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। ठीक है। इसके बाद जो हमारा जो टॉपिक दे रखा है उसने एक टर्म को डिस्कस कर रखा है, हर्मेफ्रोडाइट।
कहने का मतलब एक तरह से बाइसेक्सुअल कंडीशन आया समझ में, मतलब कि जो रिप्रोडक्शन होगा एक तरह से बाइसेक्सुअल, स्पर्म और एग आएंगे ना, एक तरह से स्पर्म और एग सेम इंडिविजुअल प्रोड्यूस करेगा, किसका, पोरीफेरा का। क्लियर, यहाँ तक एकदम दिक्कत खत्म। इसके बाद जो उसने जो टॉपिक दे रखा है हमारा कि इसका जो रिप्रोडक्शन है, ठीक है हमने ये बात कर लिया। अब इसका जो रिप्रोडक्शन है एसेक्सुअली तो उसने दे रखा है किसके द्वारा, फ्रेगमेंटेशन के थ्रू, और सेक्सुअली किसके थ्रू, गेमीट। ऑब्वियसली बात है सेक्सुअली में क्या बनेंगे, गेमीट। क्लियर। अब इसके बाद जो उसने टॉपिक दिया है हमारा एक तरह से उसका डेवलपमेंट, भाई कैसे डेवलपमेंट हुआ, तो हम बोलेंगे उसका इनडायरेक्ट डेवलपमेंट। इनडायरेक्ट मतलब लार्वल स्टेज बनेगी उसके अंदर, लार्वल स्टेज प्रेजेंट। क्लियर हो गया, मुझे लगता है समझ में आ गया होगा। इसके बाद हम इसके, हमें याद रखना है इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट में इसका एग्जाम्पल, एग्जाम्पल में आपको ध्यान रखना है कि इसका एग्जाम्पल दे रखा है साइकन। आपको ट्रिक बताता हूँ मैं, जैसे हमने याद करना है एस बाय ऐसे एस पी और एस पी का आगे लगा दो यू, आया समझ? जैसे एस वाई से क्या हो गया साइकन, और यू से यूस्पोंजिया, और एस पी से क्या हो गया स्पंजिला। क्लियर हो गया। तो हम एस वाई से साइकन हो गया, यू से यू स्पोंजिया और स्पंजिला, स्पंजिला और यू स्पोंजिया। यू स्पोंजिया को हम बोलते हैं बाथ स्पंज। किस नाम से जाने जाते हैं? बाथ स्पंज के नाम से जाने जाते हैं। जबकि स्पंजिला एक तरह से हमारा होता है फ्रेश वाटर स्पंज के नाम से स्पंजिला को जाना जाता है। क्लियर। और साइकन को किस नाम से? साइफा के नाम से। क्लियर। NCERT के पूरे पॉइंट मैंने समथिंग कवर कर लिए एक तरह से, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब इसके बाद जो हमारा टॉपिक आता है वो आता है क्या नाम है, अब इसके आप डायग्राम देख लेना NCERT से, ठीक, इतना सा काम कर लेना आपको। इसके बाद हमारा जो टॉपिक आता है सिलेंट्रेटा। कौन सा आता है? सिलेंट्रेटा। हम इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट कवर करते रहेंगे इसके अंदर वीडियो में, ठीक है। सिलेंट्रेटा। अब भाई सिलेंट्रेटा के अंदर सबसे पहला जो वर्ड लिख रखा है उसने ससाइल। अब पहले इसका मतलब समझो, ससाइल एक तरह से क्या होता है, फिक्स्ड होता है इसका मतलब।
ससाइल के बाद इसका मतलब होता है फिक्स्ड, और एक दे रखा है हमें फ्री स्विमिंग। क्या दे रखा है? Free swimming. अब भाई ससाइल होता क्या है? ससाइल फिक्स। अब इसका जो एग्जाम्पल होता है हमारा वो होता है पॉलिप्स। इसके अंदर हम कौन कौन सा देखेंगे? एडम्सिया और हाइड्रा वगैरह। जबकि यहाँ पर फ्री लिविंग मेडुसा, मेडुसा के लिए बोला गया, मेडुसा में ओरिलिया और जेलीफिश वगैरह हम देख लेंगे, ठीक है। अब जैसे ये बात तो हमने इस लाइन का मतलब समझ लिया। जो सेकंड पॉइंट NCERT के अंदर दे रखा है स्नाइडोब्लास्ट, नाइडोब्लास्ट सॉरी नाइडोब्लास्ट, और या उसको बोल देते हैं नाइडोसिस्ट। अब इनका जो काम है, इनका हम काम देखते हैं कि ये एक तरह से कैप्चर करते हैं प्रे को। हम बोल सकते हैं भाई कि प्रे को ये क्या कर लेंगे, कैप्चर कर लेंगे, और जिसके बाद ही प्रे को कैप्चर करने के लिए अपना क्या काम कर लेंगे, फूड को इकट्ठा कर लेंगे, फूड गैदरिंग में काम आ जाएगा। फूड को इकट्ठा कर लिया और उसके बाद उसको खा के अपना पेट भर लेंगे और लोकोमोशन में भेल कर देंगे। क्लियर हो गया। तो हमारे ये नाइडोब्लास्ट और नाइडोसिस्ट दोनों ही क्लियर हो गए होंगे। इसके साथ साथ और हम बोल सकते हैं जैसे एनकरेज और डिफेंस भी इसका काम होता है। क्लियर हो गया। अब जो थर्ड पॉइंट दे रखा है NCERT के अंदर, गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी, जिसका नाम होता है सिलेंट्रोन। क्लियर हो गया, सिलेंट्रोन क्लियर हो गया ना। <clears throat> अब ये एक तरह से गैस्ट्रो वेस्कुलर कैविटी होती है, गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी किसके अंदर, सिलेंट्रेटा के अंदर। आया समझ में। और इसकी सिंगल ओपनिंग जो माउथ का होता है उसको बोलता है hypostome. Hypostome single opening of mouth क्या होती है, हाइपोस्टोम। इसके बाद इन्होंने एक दे रखा है कि जो स्केलेटल, स्केलेटल के बारे में बात कर रखा है अपना, स्केलेटल कंपोनेंट के बारे में, जो किसका स्केलेटल के बारे में, जो कोरल्स, ये कोरल्स किसका बना होता है, कैल्शियम कार्बोनेट का बना होगा। स्केलेटल में कौन होता है कंपोज, कोरल्स, जो किस मतलब कोरल्स स्केलेटल का, तो कोरल्स को ही तो स्केलेटल बोला जा रहा है, जो ये किससे बना होता है, कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। क्लियर हो गया। इसके बाद इन्होंने दिया हुआ है, अगला पॉइंट हम देखते हैं पॉलिप और मेडुसा के बारे में। आपको एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे लिख देता हूँ मैं इसके एग्जाम्पल, चलो छोड़ो, यहाँ पे पॉलिप्स के एग्जाम्पल आपको लिखना होगा एडमसिया, एडमसिया, दूसरा हाइड्रा। इसके बाद हम देखते हैं मेडुसा। मेडुसा में देखा है ओरिलिया और जेलीफिश।
ये दोनों हमारे कंप्लीट हो गए। अब एक टर्म और दे रखी है NCERT के अंदर, मेटाजेनेसिस। अब इनकी पहले मैं एक छोटी छोटी प्रॉपर्टी बता देता हूँ कि जो पोलिप्स होता है ना, पोलिप्स ये एक तरह से हमारा सेसाइल होता है, ये बात मैंने ऑलरेडी बता चुका हूँ। इसके बाद ये कैसा होता है, सिलेंड्रिकल। और यहाँ पे ये कैसा होगा भाई, मेडुसा है, मेडुसा अम्ब्रेला लाइक होगा, इसकी शेप होगी और फ्री स्विमिंग होगा। क्लियर, मुझे लगता है क्लियर हो गया। इसके बाद जो नेक्स्ट हम चलते हैं, गाइस लाइट चली गई है तो मैं फिर भी बना रहा हूँ आपके लिए, देख लेना, एडजस्ट कर लेना। अगला जो टॉपिक इसके बाद है मेटाजेनेसिस। कौन सा? मेटाजेनेसिस, ठीक है, मेटाजेनेसिस। अब भाई मेटाजेनेसिस के मतलब इसके अंदर होता क्या है, मेटाजेनेसिस को एग्जाम्पल में आपको जो रटना है, कैसे क्या करना है। मेटाजेनेसिस जैसे उन्होंने दे रखा है कि पी, ए और एम, इसको याद रखना, और एम, एस और पी, मतलब कि जब पोलिप्स से जब मेडुसा बनेगा, किसके थ्रू बनेगा, एसेक्चुअली। पोलिप्स मेडुसा में कन्वर्ट होगा तो एसेक्चुअली, और मेडुसा पोलिप्स में तो कैसा होगा, सेक्चुअली। इसी को ही बोलते हैं, एक बार रिपीट कर देता हूँ, पोलिप्स मेडुसा प्रोड्यूस करता है एसेक्चुअली और मेडुसा पोलिप्स को प्रोड्यूस करता है सेक्चुअली। इसी प्रोसेस को बोलते हैं अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। क्या बोलते हैं, अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। और दूसरा टर्म मेटाजेनेसिस, क्या बोलते हैं, मेटाजेनेसिस। अब इसका जो एग्जाम्पल दे रखा है, एग्जाम्पल में दे रखा है उसका ओबीलिया। क्लियर, यहाँ तक हमारा एक थ्योरी वाला पार्ट खत्म हो चुका। इसके अंदर हमने याद रखना है एक तरह से इसके एग्जाम्पल बड़े इंपॉर्टेंट है, हर साल पूछे जाते हैं, तो ध्यान रखना। फाइसेलिया, फाइसेलिया को हम बोलते हैं पोर्ट्यू, पोर्टुगीज, पोर्टुगीज, स्पेलिंग देख लेना, Portuguese of man war, Portuguese of man war, clear. और जिसके बाद आता है एडम्सिया, इसको बोलते हैं सी एनीमोन। इस फाइसेलिया पोर्ट, इसके बाद पोर्टुगीज, ये हो गया हमारा फाइसेलिया हो गया, एडम्सिया हो गया। इसके बाद हम देते हैं पेनाटुला, इसको बोलते हैं सी पेन। इसके बाद जो हमारा रहता है गोरगोनिया, उसको बोलते हैं सी फैन, ये ध्यान रखना, ये पूछे जाते हैं सी फैन सी, ये इनको ध्यान रखना, ठीक है। इसके बाद लास्ट का बचता है क्या हमारा कौन सा, मेंड्रेन, मेंड्रेना, इसको बोलते हैं brain coral, brain coral. Clear हो गया। तो आपको ऐसे कैसे एग्जाम्पल याद रखना है, ठीक है। इसके बाद जो हमारा जो टॉपिक आता है हमारा, उसका नाम है टीनोफोरा। कौन सा नाम है? छोटा सा टॉपिक है टीनोफोरा। अब भाई टीनोफोरा के जो एक तरह से इसको कॉमनली नोन एज, इसको क्या बोलते हैं एक तरह से, इसको बोलते हैं कोम्ब जेली वॉलनट। इसको नोन एज कोम्ब जेलीज और सी वॉलनट्स। क्लियर। इसका जो सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो याद रखना, पूछा जाता है कि एक्सक्लूसिवली मेराइन, ये पूछा जाता है, ध्यान रखना। कैसे होते हैं एक्सक्लूसिवली मेराइन, आपको याद रखना है। इसके बाद इसके अंदर आपको जनरल फीचर तो हमने याद ही कर रखे हैं। इसके अंदर होती है कोम्ब प्लेट्स, जैसे इस तरीके से हमने गेंद की तरह देखा था ना, ये गेंद की तरह, और ऐसे मतलब कितनी होती है ऐसे इस तरीके से, ये कोम्ब लाइक स्ट्रक्चर होती है। ये टोटल कितनी होती है, आठ होती है, इनको बोलते हैं सीलेटेड प्लेट, समझ ना। तो ये कोम्ब लाइक स्ट्रक्चर होती है, इसलिए इसका नाम दे दिया हमने कोम्ब प्लेट्स। क्लियर हो गया। इसका जो फंक्शन होता है एक तरह से किसमें काम आती है, लोकोमोशन में। किसमें काम आती है, लोकोमोशन में, मूवमेंट के अंदर काम आती है। कौन, कोम्ब प्लेट्स। इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारा भाई डाइजेशन। डाइजेशन कैसा होता है इसका, एक्स्ट्रा और इंट्रा, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और इसके पहले जो सिलेंट्राटा, सिलेंट्रेटा का था उसके अंदर भी दोनों ही एक्स्ट्रा और इंट्रा, और स्पंज के अंदर हमारा कैसा था, इंट्रा सेलुलर। क्लियर हो गया। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट जो इसके अंदर पॉइंट आता है वो आता है बायोलूमिनेसेंस। बायोलूमिनेसेंस भाई इनको एक तरह से कॉम्ब जेली सी वॉलनट इसलिए बोला जाता है कि, कि ये एक तरह से ट्रू जेलीफिश नहीं है, समझ में आ रहा। और इसके अंदर एक प्रॉपर्टी होती है बायोल्यूमिनेसेंस, ये चमकते हैं एक तरह से, समझ ना, मतलब लाइटनिंग के काम करते हैं, समझ रहे, इमिट लाइट, लाइट छोड़ते हैं एक तरह से। क्लियर। इसके बाद जो हमारा जो पॉइंट आता है नेक्स्ट, जो हमारा NCERT के अंदर जो पॉइंट आता है, इसके अंदर हमने देखना है कि इसके अंदर सेक्स कैसे होते हैं, सेपरेट होते हैं एक तरह से। सेक्स आर नॉट सेपरेट, कहने का मतलब हम एक टर्म यूज लेते हैं हर्मेप्रोडाइट। कौन सी टर्म लेते हैं, हर्मेप्रोडाइट्स। क्लियर हो गया। और इसका वही जो स्पंज में हमने पढ़ा था इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, मतलब लार्वल स्टेज प्रेजेंट होगी, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट। और फर्टिलाइजेशन ध्यान रखना इसका एक्सटर्नल होता है। कैसा होता है इसका फर्टिलाइजेशन? एक्सटर्नल। तो आपको जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एक तो कॉम्बो प्लेट्स वाला इंपॉर्टेंट है, डाइजेशन वाला आपको बड़ा इंपॉर्टेंट है, और एक बायोल्यूमिनेसेंस की प्रॉपर्टी इंपॉर्टेंट है। क्लियर हो गया। इसके बाद जो हमारा जो टॉपिक आता है प्लेटी हेलमिन्थीज, कौन सा टॉपिक आता है? प्लेटी हेलमिन्थीज। अब भाई प्लेटी हेलमिन्थीज के अंदर हम देखते हैं, इस प्लेटी हेलमिन्थीज को पढ़ने से पहले हम इसके एग्जाम्पल कवर कर लेते हैं, किसके? टीनोफोरा के। इसके हमारे एग्जाम्पल होता है ल्यूरोब्रेकिया, वो एक होता है टीनोप्लेना। क्लियर। अब भाई प्लेटी हेलमिन्थीज के अंदर हम सबसे पहला पॉइंट ध्यान रखना, डोर्सली और वेंट्रली दोनों तरफ से कैसे होते हैं? फ्लेटेंड होते हैं, इसलिए इसको क्या नाम दे दिया? फ्लेट बर्म, चपटे होते हैं। क्लियर। दूसरा जो पॉइंट है एक तरह से एंडोपेरासाइट, मोस्टली कैसे होते हैं? एंडोपेरासाइट, मतलब कि बॉडी के अंदर पैरासाइट का काम करते हैं। क्लियर। इसके बाद जो हमारा टॉपिक, भाई हमने जो जनरल पॉइंट वो वो तो हमने पढ़ ही लिया, और इसके अंदर पैरासाइट के रूप में, भाई पैरासाइट है बॉडी के अंदर जाते हैं दूसरे की, तो ये एक तरह से किसका यूज करते हैं? हुक्स एंड सकर्स। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि हुक्स एंड सकर किसमें प्रेजेंट होता है? प्लेटी हेलमिन्थीज के मेंबर में, आपको याद रखना है। और स्पेशल जो सेल प्रेजेंट होती है फ्लेम सेल्स। अब भाई हमने देखा कि दूसरे के पेट में जाते हैं, हुक्स एंड सकर प्रेजेंट होता है, ये उससे क्या करते होंगे भाई, एक तरह से क्या करते होंगे? न्यूट्रिशन का एब्जॉर्बेशन करते होंगे। न्यूट्रिशन का क्या करते होंगे? एब्जॉर्ब करते होंगे उसकी बॉडी से। और फ्लेम सेल इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। फ्लेम सेल क्या काम आती है? ओस्मो रेगुलेशन और एक्सक्रीशन, एक्सक्रीशन में काम आती है हमारे। क्लियर हो गया। अब भाई इसके अंदर भाई भाई सेम कंडीशन, हर्मेफ्रोडाइट होगा, लिख देता हूँ फिर भी मैं, हर्मेफ्रोडाइट, और फर्टिलाइजेशन तो वही होगा। कैसा होगा फर्टिलाइजेशन इसका? भाई इंटरनल होगा। इसके अंदर जो इंपॉर्टेंट पॉइंट पूछा गया है एग्जाम में वो प्लेनेरिया। कौन सा पॉइंट? प्लेनेरिया। प्लेनेरिया के अंदर ध्यान रखना हाई रीजनरेशन कैपेसिटी प्रेजेंट होती है, हाई रीजनरेशन कैपेसिटी।
इसके बाद हम देखते हैं कि इसके कुछ हम जिस तरीके से हम फिर इसके एग्जाम्पल कवर कर लेंगे लास्ट में जाके। इसके एग्जाम्पल में देखते हैं टीनिया, ये क्या है एक तरह से टेप बर्म, एक एग्जाम्पल होता है इसका फेशिया कोला, फेस फेशिया, एक मिनट स्पेलिंग करो, फेशियो फेशियोला, इसको बोलते हैं लीवर फ्लक। क्लियर हो गया, क्लियर हो गया ना हमारा भाई। इसको फेशिया कोला क्या बोलेंगे, लीवर फ्लक बोल देंगे, जबकि टीनिया को क्या बोलेंगे, टेप बर्म बोलेंगे। यहाँ तक मुझे लगता है आपको क्लियर हो गया होगा एकदम, ठीक। तो आप बताना कि यार ये सेशन कैसा लगा। इस तरीके से मैं आपको नोट्स टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगा। और यार बड़ी मेहनत लगती है यार वीडियो बनाने में, तो कम से कम एक लाइक और एक कमेंट, उस चैनल को सब्सक्राइब करें, बस इतना सा आपको काम करना है, ठीक। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में एक्सकेलमेंथीज के साथ।